तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे Diploma in Computer Engineering के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि आखिर Diploma in Computer Engineering का कोर्स आखिर क्या होता है, इसमें किस प्रकार के सब्जेक्ट्स होते हैं, आखिर यह कोर्स कितने वर्ष का कोर्स होता है, इस कोर्स का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। और अंत में दोस्तों मैं आपसे जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि अगर आप इस कोर्स को आप पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो जैसे सारी बातों को मैं आपसे इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch channel. तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे Diploma in Computer Engineering के बारे में आपसे मैं डिस्कस करूंगा। और दोस्तों अगर आपने 10th या 12th की क्लास को पास कर लिया है और अगर आपको ये जानना है कि 10th या 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि आखिर ComputerEngineering का कोर्स आखिर होता क्या है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि ComputerEngineering का जो एक ऐसा कोर्स है जो आज के टाइम में कई सारे स्टूडेंट्स अपना इंटरेस्ट इस कोर्स में दिखाते हैं। इस कोर्स में आपको कंप्यूटर प्रोग्रामिंग और नेटवर्किंग के कुछ बेसिक एलिमेंट्स के बारे में आपको स्टडी करवाया जाता है। तो ComputerEngineering करने वाले स्टूडेंट्स को हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के बारे में भी आपको बताया जाता है। अभी आपसे मैं कोर्स ड्यूरेशन के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूँ, यानी यह कोर्स आखिर कितने वर्ष का कोर्स होता है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यह कोर्स 3 वर्ष का कोर्स होता है, जिसमें कुल 6 सेमेस्टर होते हैं और एक सेमेस्टर की जो लेंथ होती है वो 6 महीने तक की होती है। अभी आपसे मैं एलिजिबिलिटी के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूँ, यानी आप इस कोर्स में आखिर अगर आपको एडमिशन लेना है तो इसके लिए आखिर आपको क्या करना होगा। तो इस कोर्स में आपको एडमिशन लेने के लिए दोस्तों आपको जो 10th की क्लास है उसे आपको पास करनी होगी। 10th की क्लास को पास करने के बाद आपको इस कोर्स में एडमिशन मिल जाएगा। अभी आपसे मैं जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूँ, यानी अगर आप इस कोर्स को आप पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो दोस्तों आप वेब डिज़ाइनर बन सकते हो, आप प्रोग्रामर बन सकते हो, आप सिस्टम एनालिस्ट बन सकते हो, इसके अलावा आप जूनियर इंजीनियर भी आप बन सकते हो। तो जैसा अब आपकी पर्सनल स्किल और नॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन से सेक्टर में आपको जॉब मिल सकती है। अभी आपसे मैं सब्जेक्ट्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूँ, यानी आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार के सब्जेक्ट्स आप स्टडी करते हो। तो इस कोर्स में आप applied mathematics, English, digital electronics, data structures, network security and management etcetera subjects आप इस कोर्स के दौरान आप स्टडी करते हो। और भी इस कोर्स में कई सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपको इस कोर्स के दौरान आपको करवाए जाते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे ComputerEngineering Diploma के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है।
मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी कई सारे कोर्सेज के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें वहां जाकर भी देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको जय वीडियो कैसी लगी? अगर आपको जय वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।